Dosto Aaj के इस video में हम सीखेंगे एसएससी फेज 12 का फॉर्म आप कैसे भरेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरी प्रोसेस इस video में दिखाने जा रहा हूं। जैसे सबसे पहले फॉर्म भरने से पहले आपका ओटीआर रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो ओटीआर आप रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, रजिस्ट्रेशन करने के बाद लॉगिन कर कर फॉर्म को कैसे भरना है। खास बात यह है कि इस बार आपको लाइव फोटो कैप्चर करना है, तो लाइव फोटो किस प्रकार कैप्चर करेंगे उसका क्या गाइडलाइन है, इसके अलावा पोस्ट का जो प्रेफरेंस आपको देना है वो किस प्रकार आप चयन करेंगे, तमाम जानकारी इस video में आपको बताई जाएगी। अंत तक जुड़े रहिएगा। अगर आप एसएससी फेज 12 की भर्ती का फॉर्म भर रहे हैं तो कहीं भी आपको कोई समस्या नहीं होगी। सबसे पहले समझ लीजिए कि ये एसएससी फेज 12 की जो भर्ती होती है इसमें किस प्रकार के कैंडिडेट फॉर्म को भर सकते हैं। तो देखिए, अगर आपकी योग्यता केवल 10वीं पास है तो भी आप फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आपकी योग्यता 12वीं पास है फिर भी फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आपकी योग्यता स्नातक पास है फिर भी फॉर्म को भर सकते हैं। होता यह है कि फेज 12 की जब भी बहाली आती है फिर अगले साल फेज 13 की आएगी, तो हर साल ये बहाली आती है, वही आपकी जो 12, 13, 14 ये सब बढ़ता चला जाएगा। इसमें होता यह है कि जितने भी भर्ती एसएससी की होती है, जैसे एमटीएस हो गया, जीडी हो गया, सीएचएसएल हो गया, इन तमाम भर्ती में जो भी सीटें बची हुई होती है उन तमाम बची हुई सीटों पर फेज 12 की जो बहाली आई हुई है इसमें वो सब तमाम सीट जोड़ दी गई है। इसलिए इनमें तमाम प्रकार की योग्यता वाले कैंडिडेट को फॉर्म भरने का मौका दिया गया। तो आप अपनी योग्यता के अकॉर्डिंग अलग अलग पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे ये पूरी प्रक्रिया आपको करना है। देखिए, video अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा। चाहते हैं इस प्रकार के लगातार अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इस प्रकार के अपडेट मैं आपको लगातार अपडेट करता रहूं। इसके लिए एसएससी के नए website ssc.gov.in पर आएंगे या आप गूगल में डायरेक्ट टाइप करेंगे Online Update STM, ये वेबसाइट मिलेगा, इस पर आएंगे भी तो लेटेस्ट जॉब में ही एसएससी का आपको ये पोस्ट मिल जाएगा, SSC selection post phase 12 online form, जिस पर क्लिक करेंगे तमाम जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आप जरूर एक बार ये पूरी जानकारी को अपने स्तर से पढ़ लीजिएगा ताकि आपको कहीं भी कोई परेशानी नहीं होगी। नीचे आने के बाद डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई का जो लिंक मिलता है, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन और रजिस्टर का, जिस पर आपको क्लिक करना है। तो सबसे पहले ओटीआर रजिस्ट्रेशन करना होगा। जो कैंडिडेट ओटीआर किए हुए डायरेक्ट आप क्या करेंगे, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, अपना पासवर्ड, कैप्चा कोड को डालकर लॉगिन करेंगे। जो नए कैंडिडेट है आप डायरेक्ट नीचे में ऑप्शन रजिस्टर नाउ का मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे। ओटीआर के लिए आपको बताया गया कि ये चार स्टेप को फॉलो करना होगा। कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। पर्सनल डिटेल पूछी गई है, जिसमें पूछा गया है कि आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर एस करें, आधार नंबर फिल करें, उसी नंबर को दोबारा डालें। अब बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके पास आधार कार्ड नहीं चाहते देना, तो आप नो करें। फिर यहाँ से कोई अदर आइडेंटिफिकेशन टाइप में कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ से आप दे सकते हैं। तो ये उनके लिए डिसेबल 2 नंबर वाला ऑप्शन इनेबल होगा जो आधार कार्ड नहीं दे रहा है। अगर आप आधार कार्ड देंगे तो फिर ये ऑप्शन आपको नहीं पूछा जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। नीचे आना है तीन नंबर में आपका जो नाम है मैट्रिक के सर्टिफिकेट पे उसके अकॉर्डिंग डालेंगे, उससे दोबारा डालेंगे। अगर आपने कभी भी नाम चेंज किया है तो एस करें, नहीं किया है तो आप नो वाले विकल्प पर क्लिक करें। आपका जेंडर जो भी होगा, आप लड़का है लड़की है उसकी जानकारी देंगे, उससे दोबारा से आपको डालना है। डेट ऑफ बर्थ आपकी जो भी होगी, यहाँ पर कैलेंडर मिलता है, सबसे पहले जो भी साल है उससे आप यहाँ से चयन कर लीजिए, जो महीना है जो डेट है उससे इस प्रकार आप चयन कर लीजिएगा। फिर दोबारा से डालना है, पिताजी का जो नाम है मैट्रिक के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग डालेंगे, माताजी का नाम डालेंगे। आपने जो दसवीं पढ़ाई किया है वो किस बोर्ड से किया है, सभी बोर्ड का नाम मिलेगा, आप बोर्ड को चयन करेंगे, उस बोर्ड का नाम दोबारा से आपको चयन कर देना है। नीचे आना है, दसवीं के जो भी आपकी रोल नंबर है उसकी जानकारी देनी है, उसे दोबारा डालेंगे। किस वर्ष आपने दसवीं पास आउट किया है वो जानकारी देंगे। अब पूछा गया बारह नंबर में कि आपकी हाईएस्ट लेवल ऑफ क्वालिफिकेशन क्या है, मतलब कि आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं। जैसे मान लीजिए आप जो है ग्रेजुएशन कर लिए, डिप्लोमा किए हैं, पीजी किए हैं, आप बता सकते हैं, या आप हो सकता है सिर्फ मैट्रिक तक ही पढ़े हैं तो मैट्रिकुलेशन भी बता सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर बतानी है, उससे दोबारा डालेंगे। आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा आप यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे। एक ऑप्शन मिलेगा सेंड ओटीपी का, जिस पर क्लिक करेंगे, नंबर डालेंगे तो ऑप्शन आ जाएगा। फिर नंबर पर ओटीपी गया होगा, उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में डालना है। एक ऑप्शन वैलिडेट का मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे ओटीपी वेरीफाई होगा, मोबाइल भी वेरीफाई हो जाएगा। इसी अकॉर्डिंग ईमेल आईडी डालना है, सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है, ओटीपी ईमेल पर भी आएगा, उससे आपको यहाँ पर फिल करना है और इससे भी वैलिडेट करेंगे। फिर नीचे में एक ऑप्शन आपको मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। इस प्रकार आपका पर्सनल डिटेल सेव होता है। आप यहाँ से इसको क्लोज करेंगे। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाता है, इसको नोट कर कर जरूर रखिए। भविष्य में जितने भी फॉर्म एसएससी के आएंगे इसी रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। अब आपको क्या करना कि नया पासवर्ड बनाना होगा। इसके लिए नीचे में एक ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू का, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर बोला गया कि आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दीजिए। आपको एक पासवर्ड मिला होगा, आप अपने नंबर या ईमेल को चेक करेंगे, वहां पर चला गया होगा। आप उस पासवर्ड को अभी डालें, फिर नीचे कैप्चा कोड को डालें, साइन इन वाले विकल्प पर क्लिक करें। साइन इन करते ही आपको नया पासवर्ड सेट करना होगा। अब देखिए पासवर्ड कैसे बनाना है समझ लीजिए, जिसमें एबीसीडी का बड़ा अक्षर, छोटा अक्षर, सिंबल, अंक आपको देना है। इसमें सबसे पहले अपना ओल्ड पासवर्ड देना है, जो पुराना पासवर्ड आपको मिला है। फिर नया पासवर्ड जिस अकॉर्डिंग हमने बताया उसे आप बनाकर यहाँ पर डालेंगे, उसे कंफर्म करेंगे। फिर यहाँ पर कुछ क्वेश्चन पूछी जाती है, उसका आंसर देना है। यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो कई सारे क्वेश्चन हैं, जैसे आपका जो फेवरेट मूवी होगा या आपका फर्स्ट स्कूल होगा, फेवरेट बुक होगा, उसको आप चुन लीजिएगा, उसका नाम देंगे। जब पासवर्ड भूलते हैं उस समय ये मदद करता है। फिर सेकंड क्वेश्चन यहाँ से आपको चुनना है, उसका आंसर देना है और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
इस प्रकार आपका पासवर्ड सफलतापूर्वक चेंज होता है। यहाँ से इसको क्लोज करेंगे। पुनः आपको लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक कर कर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, नया पासवर्ड जो बनाया है, कैप्चा कोड को डालकर आप लॉगिन करेंगे। फिर यहाँ पर कुछ जानकारी एडिशनल पूछी जाएगी, जैसे आपकी कैटेगरी कौन सी है उसे दोबारा से डालेंगे। नेशनलिटी पूछी गई है तो आप यहाँ पर इंडियन है तो इंडियन को चयन करेंगे। नीचे आना है, यहाँ पर देखिए आपके शरीर में कोई ऐसा निशान हो जो कटा का हो, जला का हो, वो आप यहाँ पर बता सकते हैं। अगर आप दिव्यांग हैं तो एस करेंगे, किस प्रकार की दिव्यांगता है टाइप बताएंगे। अगर नहीं है तो आप सिंपली यहाँ पर नो करेंगे, ये जानकारी भरने की ज़रूरत नहीं है। अब जो दिव्यांग होंगे अपना दिव्यांग सर्टिफिकेट भी दे सकते हैं। नीचे आपको आना छः नंबर में आपसे बोला गया कि आपका परमानेंट एड्रेस कौन सा है वो आप बताएंगे। जैसा एड्रेस आप अपने अकॉर्डिंग बताएं, जैसे विलेज होता है तो आप विलेज लगाए, फिर कॉमा लगाकर पोस्ट ऑफिस भी आप मेंशन कर सकते हैं, फिर कॉमा लगाकर आप पुलिस स्टेशन मेंशन कर सकते हैं। इस अकॉर्डिंग भी आप एड्रेस लिख सकते हैं। फिर आपका जो स्टेट होगा बताएंगे, डिस्ट्रिक्ट आपका जो होगा वो बताएंगे, आपका जो भी पिन कोड है बताएंगे। अगर आपका प्रेजेंट परमानेंट सेम है तो आप इस वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, अलग अलग है तो अलग अलग डालेंगे और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका एडिशनल डिटेल भी सेव होता है। इससे आप यहाँ से क्लोज करेंगे और यहाँ पर डिक्लेयर करना है तो चेक बॉक्स पर टिक करना है। एक ऑप्शन पहले प्रीव्यू का मिलता है तो प्रीव्यू ओटीआर पर क्लिक कर कर अपनी तमाम डिटेल देख ले कि सारी डिटेल आपका सही है या नहीं है। कोई डिटेल गलत है तो अभी आप इससे मॉडिफाई कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं यहाँ से क्लोज कर कर। अगर मान लीजिए आपकी सारी डिटेल सही है तो आप यहाँ से डिक्लेयर करेंगे। प्रीव्यू में ही आपको प्रिंट का ऑप्शन देता है, आप प्रिंट भी अपने पास सुरक्षित जरूर रख लेंगे। जैसे आप डिक्लेयर करते हैं इस प्रकार आपका जो ओटीआर रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया सफलतापूर्वक सबमिट होता है। आप यहां से क्लोज करेंगे। अब आपके सामने इस प्रकार डैशबोर्ड आएगा। यहाँ पर लाइव एग्जामिनेशन में देखेंगे जो भी एग्जाम के लिए अभी फॉर्म फिलअप चल रही है, जैसा अभी सिलेक्शन पोस्ट के लिए चल रही है, तो उसका यहाँ पर पूरा डेट भी बताया गया है कि कब से कब तक फॉर्म चलेंगे, करेक्शन कब तक होंगे, वो तमाम जानकारी दिए गए हैं। अब अगर आपको अप्लाई करना तो अप्लाई वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अगर आप आधा अधूरा फॉर्म को छोड़ देते हैं, जैसे फॉर्म आप अप्लाई करते हैं आधा भर दिए फिर छोड़ दिए, तो फिर आपको यहाँ पर माई एप्लीकेशन पर जाकर वो फॉर्म वहाँ से कंटिन्यू करना होगा। जितने भी फॉर्म आप भरते हैं वो उन तमाम एप्लीकेशन का हिस्ट्री आपको यहाँ पर मिलता है। तो आइए जानते हैं सिलेक्शन पोस्ट के लिए कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पर अप्लाई वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आपको वेट करेंगे। यहाँ पर कुछ गाइडलाइन दिए गए हैं कि फॉर्म भरने से पहले परीक्षा नोटिस अवश्य पढ़ ले। इसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि आवेदन पत्र भरते समय सावधानी बरते, सही जानकारी ही प्रदान करें। जब आप फॉर्म भर लेते हैं उसके बाद पेमेंट अगर आपको करना है तो यूपीआई, नेट बैंकिंग या आप कार्ड के माध्यम से भी कर सकते हैं। अब फॉर्म भरने के लिए फिल फॉर्म का एक ऑप्शन मिलते हैं, आप इस पर क्लिक करेंगे।
देखिए यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल आती है जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त डाला है ओटीआर में, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। सिंपली आपको नेक्स्ट वाले नीचे आकर आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ये डिटेल आपका सेव होगा, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर बोला गया है कि अगर आप एक्स सर्विस मैन हैं तो आप यहाँ पर एस करें, अन्यथा यहाँ पर आप नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब ये भी डिटेल आपका सेव होता है। अब आपको अब यहाँ पर आपसे पोस्ट रिलेटेड डिटेल पूछी जाती है। देखिए सबसे महत्वपूर्ण जानकारी यही है भरना, इन बातों को ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देखिए सबसे पहले पूछा गया कि किस रीजन से आप अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पर देखिए सेंट्रल रीजन है, ईस्टर्न रीजन है, कर्नाटका केरला रीजन है, मध्य प्रदेश रीजन है। यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग रीजन आपको मिलते हैं, किसी एक ही आप रीजनल से अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए हमें सेंट्रल रीजन से अप्लाई करना है तो हम इसको चुनेंगे। अब इसके तहत जितने भी बहाली होगी उसके लिए एक पोस्ट कोड निर्धारण किया गया है। अब आपको ऐसे पता नहीं चलेगा कि कौन सा पोस्ट कोड किसका है। मैं आपको अभी तरीका बता देता हूँ, दो तीन तरीका बताऊंगा, आप किसी एक तरीका को फॉलो कर लीजिएगा, आपको परेशानी नहीं होगी। जैसे मान लीजिए आपको देखना है कि ये जो ऊपर वाला दिया हुआ है दस एक सौ चौबीस, ये किस पोस्ट का है, तो आप इसको चयन कर लीजिए। तो नीचे में देखिए आपको पोस्ट का नाम मिल जाएगा कि ये जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट का ये पद है। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए ये ग्रेजुएशन चाहिए, ग्रेजुएशन स्तर की ये बहाली है, इन बातों को ध्यान रखिएगा। और नीचे में भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन इन्होंने बताया है कि इसके लिए क्या आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। इसी प्रकार आप दूसरा कोड को जब चयन करते हैं तो फिर यहाँ पर पोस्ट आपका नाम चेंज होता चला जाएगा, इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो आपको देखने को मिलेगा। इस प्रकार क्या है, इसमें बहुत सारे कोड है। आपको कोड जब चुनेंगे तो बताया गया जैसे एमटीएस मेडिकल अटेंडेंट का है जो दसवीं लेवल का फॉर्म कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं, इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए वो आपको यहाँ पर बताया गया है। इस अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको दूसरे रीजनल से अप्लाई करना, आप उसको भी चयन करेंगे, फिर यहाँ से पोस्ट कोड चयन करेंगे तो आपको इसकी जानकारी पता चल जाएगी। या इसके लिए सबसे बेटर क्या है, हमने डायरेक्ट वेबसाइट पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक दिया है, इस पर क्लिक कर कर नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर लीजिए। फॉर्म अप्लाई करने से पहले आपको यहाँ पर देखिए आपको किस रीजन से अप्लाई करना है। यहाँ पर देखिए जैसे एन डब्ल्यू आर रीजन है, इसमें जो पोस्ट कोड है, पोस्ट कोड को यहाँ पर बताया गया है कि ये पोस्ट कोड जो है लाइब्रेरी अटेंडेंट का है, ये किस डिपार्टमेंट में आपकी बहाली है उसके बारे में इन्होंने बताया है। इसके लिए आपकी एज क्या है, सैलरी का लेवल क्या होगा और इसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन क्या होगी वो यहाँ पर इन्होंने बताया है। साथ ही साथ बहाली कितनी है वो भी आप देख पाएंगे। यहाँ पर देखिए बहाली टोटल दो बहाली इसमें रखे गए हैं। इसी अनुसार फिर अलग आपको पोस्ट कोड देखना है तो अलग पोस्ट कोड देखिए, उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए तो आपको यहाँ पर मैट्रिकुलेशन चाहिए, तो बताया गया है कि मैट्रिकुलेशन चाहिए, इसमें कितनी बहाली है वो आप यहाँ पर देखेंगे। बहाली यहाँ पर आपके कैटेगरी में अगर जीरो दिखा रहा तो इसको लेकर चिंतित नहीं होना है। आपको देखना है कि you are में बहाली होनी चाहिए। तो सब में यूआर में बहाली है। यूआर का मतलब है कि अनरिजर्व, इस पर सभी कैंडिडेट फाइट कर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार अलग अलग रीजन का जो है आप डिटेल देख सकते हैं। जैसे एनआर रीजन का आपको देखना है तो एनआर रीजन में एक सिविल मोटर ड्राइवर का पद है जो कि दसवीं स्तर का पद है। इसी अनुसार और भी अलग रीजन का देखना है तो अलग रीजन का देख लीजिए। जैसे सेंट्रल रीजन में देखिए एमटीएस की यहाँ पर पद है जो दसवीं लेवल का पद है, इसमें एक सीटें रखी गई है, किसी में तीन है। तो इस अकॉर्डिंग आप देख लीजिए और जिसके लिए भी अप्लाई करना है उसका पोस्ट कोड खास रूप से ध्यान रखना है। जैसे मान लीजिए हमको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो ये सेंट्रल रीजन में आता है, इसका पोस्ट कोड दस बिरासी चार है। तो हम यहाँ से सबसे पहले रीजन में सेंट्रल रीजन चुनेंगे। अब पोस्ट कोड में ध्यान रखना है दस बिरासी चार था, तो यहाँ पर देखिए आपको देखना है दस बिरासी चार है। जब आप इसको चुनेंगे तो ऑटोमेटिक देखिए आपका एमटीएस का पद आ गया, क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी आपको दे दिया। तो इस अकॉर्डिंग भी आप देख सकते हैं। एक और तरीका है, आप उसके माध्यम से भी देख सकते हैं। जैसे हमने एक लिंक दिया है आपको पोस्ट डिटेल चेक का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। अब जब इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको एग्जाम चुनना है, तो ये फेज ट्वेल्व के बारे में जानना आपको, तो फेज ट्वेल्व आपको चयन करना है। किस रीजन का आपको डिटेल देखना है तो हमें सेंट्रल रीजन से अप्लाई करना है तो इसको देखेंगे। अगर आपको ईस्टर्न रीजन से करना है, कर्नाटका से करना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग जिससे भी आपको करना है उसके बारे में डिटेल चेक कर सकते हैं। सर्च वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब देखिए अलग अलग यहाँ पर देखिए आपको पोस्ट कोड मिलते हैं। अब पोस्ट कोड में क्वालिफिकेशन भी बता दी गया, सैलरी भी बताया गया है। अब उस पोस्ट के बारे में अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए, जैसे यहाँ पर देखिए स्टोर कीपर की एक बहाली रखी गई है। अब इसके बारे में हमें देखना है कि इसका क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, तो इसके सामने यहाँ पर देखिए एक्शन के नीचे आपको क्लिक करना है। अब पूरी जानकारी इस पोस्ट के बारे में बताई गई है, किसके लिए आपके पास एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, किस डिपार्टमेंट में आपकी ये जॉब होने वाली है, आपकी एडिशनल डिटेल क्या होनी चाहिए उसके बारे में बताया गया, जॉब प्रोफाइल किस प्रकार होगा, कैटेगरीज वाइज बहाली की भी डिटेल आपको यहाँ पर दिए गए हैं। तो इस अकॉर्डिंग भी आप जानकारी को देख सकते हैं, या आपको कोई प्रॉपर कोड कोई अगर मिला है, जैसे आप इस कोड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इस कोड को भी डायरेक्ट डालकर क्या कर सकते हैं, डिटेल देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए सर्च का एक ऑप्शन है, इसमें क्या करेंगे, अपना उस कोड को आप डालेंगे और उसके बाद उस कोड के नीचे देखिए वो उस पोस्ट के बारे में डिटेल आ जाएगा। एक्शन वाले विकल्प पर क्लिक कर कर उसके बारे में आप पूरी जानकारी देख सकते हैं। तो इस अकॉर्डिंग भी आप जानकारी को फाइंड कर सकते हैं। तो हमने कई सारे ऑप्शन आपको बताया। अगर आप चाहे तो डायरेक्ट यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं, नोटिफिकेशन से देखेंगे तो सारी डिटेल आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर सारी डिटेल नहीं बताती है, बस आपको पोस्ट कोड चुनेंगे तो पोस्ट का नाम, उसके क्वालिफिकेशन बताएंगे, सैलरी क्या है, किस डिपार्टमेंट में जॉब है, कितने उसमें बहाली है। इसके लिए आपको नोटिफिकेशन ही देखना होगा, या हमने एक अभी जो लिंक बताया उस लिंक से उसका पूरा डिटेल आप देख सकते हैं। इस अकॉर्डिंग आप जानकारी को चयन करेंगे। जिस पोस्ट के लिए भी अप्लाई करना है अपना पोस्ट कोड यहाँ से चयन कर कर उसके बारे में जानकारी मिलेगा। अब कैंडिडेट का जो क्वालिफिकेशन है, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, उसके बारे में पूछा गया है। तो अगर मान लीजिए ये मैट्रिक स्तर की पद है, लेकिन अगर आप ग्रेजुएशन तक पढ़े हैं या ट्वेल्थ तक पढ़े हैं, डिप्लोमा किए हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग हाईएस्ट क्वालिफिकेशन को यहाँ पर आपको चयन करना है। अगर आपके पास अदर कोई क्वालिफिकेशन है आप उससे देना चाहते हैं तो यहाँ पर दे सकते हैं। इस पद के लिए आपकी जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगे गए हैं उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दिए गए हैं। ये आपसे पूछ रहा है कि क्या इसके लिए जो भी क्वालिफिकेशन चाहिए उसको आप पूर्ति करते हैं। यहाँ पर आपको इस वाले विकल्प पर क्लिक कर, इस चेक बॉक्स पर टिक करना है और यहाँ पर इस वाले विकल्प पर क्लिक करना है। आपके पास अगर एक्सपीरियंस है तो उसकी जानकारी आप दे सकते हैं। नो कर कर इस करेंगे तो आपको बताना होगा कि किस ऑर्गेनाइजेशन में किस पद पर काम किए, किस पोस्ट पे काम किए, कब से कब तक किए, ये जानकारी देनी है। अगर आपको नहीं है आप यहाँ पर नो कर दीजिएगा, ये जानकारी आपसे नहीं पूछी जाएगी। अब नीचे आपको आना है या आप not applicable भी चुन सकते हैं। अब एग्जाम सिटी के लिए आपको प्रेफरेंस देना है तो यहाँ पर आपको तीन प्रेफरेंस देने होंगे। आप जहाँ भी रखना चाहते हैं उससे आप यहाँ से चयन कर सकते हैं। बाकी आपको नीचे आना है, जो डिटेल आपने दिया होगा वो डिटेल यहाँ पर आपको टिक नहीं होगा, जैसे दिव्यांगता के बारे में आपने बताया होगा। अगर आप फिजिकल हैंडीकैप है, आपको लिखने में परेशानी होती है तो आप स्क्राइब ले सकते हैं, यहाँ पर एस कर सकते हैं। और नहीं चाहिए तो आप यहाँ पर नो करेंगे। अगर यहाँ पर एस करेंगे तो बोलेगा कि स्क्राइब चाहिए तो आप बता सकते हैं, नहीं चाहिए तो आप नो कर सकते हैं। किसी को एज में रिलैक्सेशन चाहिए तो एस करेगा। बाकी आपको बताना होगा कि अगर आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग बताएगा कि आपको कितना रिलैक्सेशन मिलेगा। नहीं चाहिए नो करेंगे, फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका डिटेल सेव होता है। आप ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट में सबसे पहले आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है। इसका गाइडलाइन समझ लीजिए। इन्होंने बताया है कि फोटो जब भी आप क्लिक करते हैं तो अच्छी लाइटनिंग होनी चाहिए। फोटो का जो भी बैकग्राउंड आपका होगा वो बिल्कुल प्लेन होनी चाहिए। आप जब भी फोटो खींचते हैं तो कैमरा के जो लेंस होते हैं उस पर आप फोकस कर कर आप खींचे, उसी पे ताकना है आपको। जो भी आप में कैमरा होगा उसके वेब कैम पर आपको देखना है। फोटो जब भी क्लिक करते हैं उसमें कैप, मास्क या जो भी चश्मा है इसका उपयोग आपको नहीं करना है, इन बातों को ध्यान रखना है। अब फोटो क्लिक करने के लिए नीचे में एक ऑप्शन इन्होंने दिया है कैप्चर लाइव फोटो, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आपको क्या करना है, अलाउ करना है, आप अलाउ करेंगे। इस प्रकार आपका जो फोटो है वो दिखाना शुरू होगा। अब क्या करना है कि कैमरा का जो भी लेंस है, जैसे हमने चश्मा लगा रखा है तो इसको पहले हटाना है और कैमरा का लेंस पर आपको फोकस करना है और यहाँ पर देखिए कैप्चर का जो ऑप्शन मिलता है इस पर क्लिक करना है।
इस प्रकार आपका जो फोटो है वो कैप्चर होता है। लेकिन ध्यान रखना है, जैसे आप देख रहे हैं ये फोटो मेरा कट रहा है क्योंकि हम वीडियो बना रहे हैं इसलिए ये फोटो अच्छे से नहीं ले पाए हैं। लेकिन अगर फोटो अच्छा नहीं आया फिर एक ऑप्शन मिलता है कैप्चर अगेन, जिस पर क्लिक करें। आप बिल्कुल सीधा और सही ढंगों से फोटो को कैप्चर करें। फोटो का जो गाइडलाइन है, देखिए आपका इस प्रकार का फोटो होना चाहिए, बिल्कुल सीधा और सही होना चाहिए। इस प्रकार का फोटो एक्सेप्टेबल नहीं है। बाकी ये सभी फोटो अगर इस प्रकार लगाएंगे तो बिल्कुल आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद सेव वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है, फोटो आपका आ जाएगा। बाकी नीचे इन्होंने एक आपको बताया कि आप एप्लीकेशन को भी स्कैन कर कर इसके थ्रू भी फोटो आप लाइव कैप्चर कर सकते हैं। अब यहाँ पर सिग्नेचर आपको डालना है जो 10 से 20 के बी में होगा, आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। इस प्रकार फोटो सिग्नेचर आपका सेव होगा, ओके वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। अब आपके सामने फॉर्म का प्रीव्यू खुलता है, तमाम जानकारी आपको देखने को मिलता है। आप अपनी पूरी जानकारी एक बार जरूर मिलान करें। सारी जानकारी अगर आपका सही है तो नीचे जब आप आएंगे एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको डिक्लेयर करना है, इस चेकबॉक्स पर टिक करना है, कैप्चा कोड को डालना है, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका एप्लीकेशन सबमिट होता है। अब आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए एक ऑप्शन मिलता है मेक पेमेंट का, जिस पर क्लिक करेंगे और जिनका पेमेंट नहीं लगेगा डायरेक्ट आप गो टू डैशबोर्ड पर जाकर प्रिंट ले सकते हैं। मैं आपको आगे बताऊंगा पेमेंट कैसे करना है। मेक पेमेंट पर जैसे ही क्लिक करेंगे सौ रुपये का पेमेंट लगेगा। पे वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना। अभी पेमेंट गेटवे सही से काम नहीं कर रहा है, आपको इसको कोशिश करना है एक बार पुनः रिलोड करना है। अगर नहीं काम करे पुनः इनके वेबसाइट पर आकर लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक कर कर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड, कैप्चा को डालकर लॉगिन करेंगे। जब दोबारा लॉगिन करेंगे तो माई एप्लीकेशन पे देखेंगे, बताएगा कि अभी आपका पेमेंट पेंडिंग है। आप इस पर क्लिक कर कर इसे दोबारा कर सकते हैं, क्योंकि अभी पेमेंट गेटवे अच्छे से काम नहीं कर रहा है, इसलिए थोड़ा सा वेट कर लेना। जब आप पेमेंट कर लेंगे तो यहाँ से इसका एप्लीकेशन हिस्ट्री में आकर आप इसका प्रिंट ले सकते हैं, या यहीं पर भी आपको प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर कर प्रिंट आप ले सकते हैं। इस प्रकार आप सभी candidate SSC selection post phase 12 का फॉर्म बड़े ही आसानी से फिल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको पूरी जानकारी समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा इस प्रकार की लगातार अपडेट के लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।